तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Motorola की तरफ से आने वाले upcoming 5G smartphone के बारे में जो की रहने वाला है Motorola Edge 30 Ultra और इंडिया में आने से पहले ये चाइना में जाएगा और चाइना में लांच होने वाला है Motorola Edge X के नाम से और उसके बाद ये इंडिया में भी आपको देखने को मिलने वाला है बहुत ही जलद तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी के बारे हम बात करने वाले हैं क्या इसकी specif additions रहने वाली हैं क्या इसका price रहेगा सब चीजों के बारे में एक के कर के discuss करेंगे बट उससे पहले मेरा नाम है प्रकल्प और आप लोगों का पहुत स्वागत है टेक्वे प्रकल्प चैनल पर तो सबसे पहले हैं पर हम बात कर लेते हैं इस स्मार्टफून की बिल्ट क्वालिटी की बारे में तो according to reports इसके अंदर plastic की back रहने वाली है और उसी के साथ में आपको metal का frame देखने को मिलने वाला है glass protection कौन सा रहेगा यह अभी तक company की तरफ से कुछ भी clear नहीं हुआ है तो जो build quality रहने वाली है वो ठीक ठाक देखने को यहाँ पर आपको मिलने वाली है तो next बात करते हैं आपर इसकी display quality की तो यहाँ पर आपको 6.67 inches की display देखने को मिलने वाली है और OLED panel इसके अंदर होने वाला है 10 bits का और उसी के साथ में आपको यहाँ पर 144 Hz का refresh rate देखने को मिलने वाला है तो display quality काफी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है इसके अंदर and काफी ज़्यादा अच्छा इसमें काम किया है Motorola ने इस पार next आपर हम बात करते हैं इसके cameras की तो इसके अंदर रहने वाला है 50 plus 50 plus 2 megapixel के triple rear camera और उसी के साथ में आपको यहाँ पर 60 megapixel का selfie camera देखने को मिलने वाला है तो जो इसके selfie camera है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा रहने वाला है और rear camera भी काफी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है तो camera overall अगर हम बात करें तो काफी ज़्यादा बढ़िया camera setup इसके अंदर द इसी और smartphone के अंदर अभी तक की देखने को भी नहीं मिला है क्योंकि launch नहीं हुआ तो देखने को कहां से मिलेगा तो अभी इसके अंदर रहने वाला है तो काफी ज़्यादा तगड़ा प्रोसेसर रहने वाला है 888 का एक next gen रहने वाला है तो काफी ज़्यादा अच्छा रह तो आपका फोन 35 मिनट्स के अंदर पूरा चार्ज हो जाएगा तो काफी ज़्यादा अच्छा यहां पर बैटरी बैक अपर आपको देखने को मिलने वाला है तो बैटरी मोडियूल काफी ज़्यादा तगड़ा यहां पर दिया गया है तो अगर हम बात करें तो काफी ज़ को मिलने वाला है और उसी के साथ मैं आप यहां पर डेडिकेटेड माइक्रो एस्टी कार्ड स्लोट को भी नहीं देख पाओगे तो यानि कि आपको मलब एक्स्ट्रा एस्टी कार्ड से आप इसकी स्टोरेज को नहीं बढ़ा सकते बात करें आप इसके प्राइस की तो यहा आप यह भी नहीं कह सकते कि बहुत जादा एग्रेसिव प्राइस पॉइंट पर आएगा तो मॉडरेट्स आपको यहां पर प्राइस पॉइंट देखने को मिलने वाला है बात करें आपर इसके वेरेंट्स की तो यह आपको तीन वेरेंट्स के अंदर देखने को मिलने वाल तो आज की स्वीडियो में बस इतना ही आए होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे और बेल नोटिफेश्चिन को भी डाउन कर दीजेए